हलो मेरा दाम डॉक्टर धीपक केड़कर है मैं शैक्याट्रिस्ट, इपनोधेरपिस्ट, सेक्सोलोजिस्ट, डिएडिक्षन स्पेशेलिस्ट, एनलपी ट्रेनर और एक कोच हूं मैं आपको बताने वाला हूं आज वैस्कुलियर डेमेंश्या के बारे में Vascular Dementia का मतलब है कि दिमाग में खुन पोशने के वज़े से भ्रमिष्ट पना होना, भ्रमिष्ट हो जाना, भ्रम निर्मान होना होता क्या है कि 60 साल के बाद में यदि कोई operation देखती का होता है अब आजकर तो है और गुठ्ण देखते गुठ्ण का ओपरेशन काफ ज्यादा प्रमान में हो रहा है या कोई भी operation होता है,क प्रॉस्टेट का ऊप्रेशन होता है या कोई भी operation होता है, तो operation के बाद में स्टेज रहती है कुछ दिन तो उसमें हो सकता है कि एक तो उमर के हिसाब से बोलो ऑपरेशन के बाद में कोई दवाई खाते हैं मतलब उसकी अलोपेटी की तो उसके वज़े से बोलो या फिर और कोई कारण अनिस्टेशा दिया गया था उसमें बोलो ब्रेन को खुन का दौरा जोए वो कम पहुचता है या ऑक्सिजन कम पहुचता है तो फिर भेजा जितना चाहिए उतना काम करता नहीं है और वो काम करना बीच-बीच में छोड़ देता है तो ऐसे जो वेक्ति है इनको ऑपरेशन के बाद में या कोई बिमारी बुखारा जाता है उसके बाद में या कोई लूज मोशन होते जादा टौइलेट लगती है उसके बाद लोग कुछ तभी बिमारी हो जाती है और बिमारी के बाद में उनको भ्रमोना शुरू हो जाता ह और भ्रहम फिर उनको मालूम ने जाता है कि हम कहा है आजवाज में कौन है लोगों को पहचानते नहीं है घर के अश्का वार कोई सा है तारिक कोई सी है शुबह क्या खाया क्या पिया बातरूम का है टौइलेट का है उनको ऐसा एक एक अप्रेशन के बाद में और उनको समझत कि हेनrophy में तकलीप जादा बढ़ने लगती है उनको कॉंपलिकेट 2022 मही क्टिविट्य यजcken है जादा कठीडा उनको आदेश दिये आदेट। वह समंझते नहीं ज़्यकेम से उनको हिसाब करने लगा तो ओ करने सकेंगे या उनको कहतीक काने क्टिविटी करने मतलब नहीं कर सकेंगे, और भुलक कर पनाता है, भूल जाते हैं, तो इसको यह व्मारी उमर की हिसाब से हो सकता है कि बढ़ते जाएंगे, और उसका वो ज्यादा बड़ा रूप लेंगी या फिर दवाई करके खान पान अच्छा करके हो सकता है कि complete recovery पूरा अच्छा वेक्ति वो हो सकता है मकर इस समय यदि उसको Alzheimer का dementia Alzheimer's dementia करके जो बिमारी यह Alzheimer's नाम के वेक्ति ने यह भ्रम की बिमारी दून के निकाली थी और उसके नाम से ही जाना जाता है तो जो जो अल्जायमर जीशाए वह ही उसके साथ में आगया तो फुर तो आदमी ठीक होना बहुत ही कठीन है इस मतलद बीमारी उसका टिट्मेंट है हमने जो अभी नया हस्पिल चालू किया वो हस्पिल में हम अभी जो सिनियर सिटिजन जो है वृद्ध लोग जिनको ये डेमेंशा भ्रम भ्रम की बीमारी अल्दायमर्ज देमेंशा हुआ है उनको हम रखते है उनकी हम पूरी केर लेते है होता गया है कि आजकल के फास्ट जम पाने में जो सिनियर सिटिजन है वृद्ध वेक्ति जो है बुड़े लोग उनको घर में रखना उनकी केर लेना लोगों के लिए संभो नहीं है इस्पेशली पती-पत्नी यदी काम पर जाते हैं दोनों वर्किंग है बच्चे घर में घर छोटा है तो घर में रखना उनको ट्यूलेट कपड में कर देंगे ऐसे इसमें उनको मेडिकल जैर लेना साथ साधा ज़रूरी यह तुमने भी एक होस्पिटिल खोला है उसमें पर वेवस्ता वहाँ रुख सकते हैं उनको अच्छा हम करते हैं उनकी केर लेते हैं अच्छा होने के बाद में उनको फिर वापस भेजते हैं और कुछ बिमारियां इसमें ऐसी होती है अल्दायम और जिमेंश है कि अच्छे होती नहीं है उनको हम जिन्दकी उपर के लिए उनके हम केर लेत यह हमारे अकॉला के हॉस्पिटल में हमने भी जो नए हॉस्पिटल खुला है उसमें यह विवस्ता स्पेशिली की हुई है और वहां लोगों को रख सकते हैं तो जरूरे वीडियो शेयर कीजिएगा और स्पेशिली वृद्ध लोगों के लिए senior citizen के लिए उनको जो डिमेंश है मतलब वेसल जो है उसका अंदुरूंज भाग हो चोटा हो जाता है उसके वज़े से यहां कोई बीमारी के वज़े से oxygen का सप्ला पूरा नहीं होता दिमाग में उसके वज़े से दिमाग काम ने करता भ्रम होता है तो उनको अच्छा करने था हम यहां हमारे यह रखते है अब उनको जरूर भेज़ेगा उनको जरूर शेर करो ताकि वो लोग इसका फायदा उठा सकेंगे आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो थैंक्यू बेरी मच्छ